हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? I hope आप अच्छे और स्वस्थ होंगे। आज के ब्लॉग में आपका स्वागत है। बदलते मौसम के साथ सेहतमंद रहने के लिए हमें ज़रूरी है कि हम मौसम के साथ तालमेल बैठाकर चलें। गर्मियों में सबसे बड़ा खतरा रहता है लू लगने का। तो आइए जानें आपके रसोई में ही सेहत का खजाना छुपा है, किन चीज़ों का उपयोग करके आप आसानी से लू लगने से बच सकते हैं।
गर्मियों में ठंडा ठंडा पानी पीने का मन करता है। अब मन में सवाल ये उठता है कि हमें कौन सा पानी पीना चाहिए, फ्रिज का या मिट्टी के घड़े का। बिना ठंडा पानी पिए प्यास बुझाना भी मुश्किल है। ऐसे में आप मटके का पानी पी सकते हैं, क्योंकि फ्रिज का ठंडा पानी कई समस्याएं पैदा कर देता है। मिट्टी का घड़ा पानी को प्राकृतिक रूप से ठंडा करता है। गर्मियों के मौसम में कई घरों में आज भी मिट्टी के घड़े दिखाई देते हैं। मिट्टी का घड़ा पानी को शुद्ध करता है। इसमें कई तरह के मिनरल्स पाए जाते हैं। मिट्टी के बर्तन का पानी पीने से कब्ज, गला खराब होने वाली जैसी समस्याओं से छुटकारा मिलता है। स्किन से जुड़ी समस्याएं जैसे फोड़े, फुंसी, मुहासे से भी राहत मिलती है और त्वचा में भी निखार आता है। सौंफ न सिर्फ खाने का स्वाद बढ़ाता है बल्कि सेहत के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। अगर आप गर्मियों में अपना वज़न घटाना चाहते हैं तो आपको सौंफ ज़रूर खाना चाहिए। सौंफ का नियमित रूप से सेवन करने से पेट में कब्ज, गैस, अपचन से भी राहत मिलती है। थोड़ा सा सौंफ लेकर इसको एक गिलास पानी में भिगो लें और सुबह इस पानी का सेवन करें। गर्मियों में सौंफ का पानी बाहर की चिलचिलाती गर्मी को मात देता है। लोग गर्मियों में कच्चे प्याज का सेवन खूब करते हैं। प्याज में sulphur, fibre, potassium, calcium, vitamin B और सी होता है। प्याज हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने के साथ ही शरीर को ठंडा रखने में भी मदद करता है। गर्मियों में आप जब भी घर से बाहर निकलें तो अपने पास एक छोटा सा प्याज ज़रूर रखें, यह लू लगने से आपको बचाएगा। गर्मियों में पसीना निकलने की वजह से हमारे शरीर में पानी की कमी होने लगती है। ऐसे में हमें खीरे का अधिक से अधिक सेवन करना चाहिए। इससे हमारे शरीर के टॉक्सिन भी बाहर निकल जाते हैं। खीरे की तासीर ठंडी होती है, इसमें 80% पानी होता है। इससे हमारे शरीर को पर्याप्त मात्रा में पानी मिल जाता है। खीरे के स्लाइस को आंखों के पलकों के ऊपर रखने से आंखों को ठंडक मिलती है। खीरे में विटामिन ए, बी, सी होता है और जिन लोगों को अपना वजन घटाना है वे लोग इसका सूप और सलाद के रूप में सेवन कर सकते हैं। खीरा त्वचा में निखार तो लाता ही है, साथ ही बालों और नाखूनों में भी चमक लाता है। क्या आपने कभी सोचा है स्वाद में तीखी हरी मिर्च आपको गर्मियों में लू से बचने के अलावा कई बीमारियों से बचाने में भी मददगार साबित होगी।
आज हम हरी मिर्च के फायदे जानेंगे। हरी मिर्च में एंटीबैक्टीरियल तत्व पाए जाते हैं। शरीर में मौजूद बुरे बैक्टीरिया को हरी मिर्च का सेवन करने से खत्म किया जा सकता है। तेज़ गर्मी से राहत पाने के लिए छाछ का सेवन करना चाहिए। आयुर्वेद में इसका बड़ा महत्व है। छाछ पीने से शरीर में पानी की पूर्ति होती है। यह प्रोटीन, कैल्शियम, पोटेशियम का अच्छा सोर्स है। गर्मियों में छाछ का सेवन सुबह, दोपहर या फिर शाम को किसी भी समय किया जा सकता है। छाछ में अगर पुदीने का पेस्ट मिला दिया जाए तो स्वाद और सेहत दोनों का खजाना बन जाता है।